दोस्तों मैंने hosting परचेज किया Hostinger से और domain परचेज किया GoDaddy से, और आज के इस वीडियो में GoDaddy के domain को कैसे Hostinger के hosting के साथ कनेक्ट करना है आज आप सीख जाओगे। अगर आपने Hostinger से hosting परचेज किया और domain किसी दूसरे प्रोवाइडर से परचेज किया तब भी ये जो प्रोसेस है ये लगभग सिमिलर होने वाला है। सो बेसिकली आप किसी भी वेबसाइट से domain परचेज करो, उस domain को Hostinger के hosting के साथ कैसे कनेक्ट करना है आज आप सीखने वाले हो। ये जो वीडियो आप देख रहे हो इसको मैंने पहले भी बनाया था, बट 2023 में Hostinger एंड GoDaddy दोनों का इंटरफेस चेंज हो चुका है, that's why फिर से इस वीडियो को बनाना पड़ रहा है। I hope ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा।
सो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको Hostinger एंड GoDaddy दोनों में लॉगिन करना है और जिस भी यूज़र नेम या ईमेल आईडी एंड पासवर्ड देके आपने Hostinger एंड GoDaddy पे अपना अकाउंट बनाया था उसी यूज़र नेम या फिर ईमेल आईडी एंड पासवर्ड देके आपको लॉगिन होना है। अभी Hostinger का न्यू डैशबोर्ड आपको कुछ ऐसा दिखेगा। पहले hosting मेनू में क्लिक करके यहाँ पे वेबसाइट को ऐड करना होता था, पर अभी वेबसाइट्स करके एक न्यू मेनू यहाँ पे ऐड हुआ है और एक न्यू domain को ऐड करने के लिए आपको वेबसाइट्स के अंदर आना होगा। यहाँ पे मेरे दो डोमेन्स ऑलरेडी एडेड है। न्यू domain ऐड करने के लिए आपको क्रिएट और माइग्रेट अ वेबसाइट के बटन पे क्लिक करना होगा। फिर यह पूछा जा रहा है आप किस टाइप के वेबसाइट को बनाना चाहते हो, तो मेरा ब्लॉग होगा, सो मैं ब्लॉग को सिलेक्ट करता हूँ। अगर आपका वेबसाइट टाइप यहाँ पे लिस्टेड नहीं है तो आप अदर्स को सिलेक्ट कर लेना। अभी यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या आप न्यू वेबसाइट बनाना चाहते हो या फिर दूसरे किसी hosting पे पहले से बने किसी वेबसाइट को Hostinger पे माइग्रेट करना चाहते हो। तो मैं एक न्यू वेबसाइट बनाना चाहता हूँ, इसीलिए मैं क्रिएट अ न्यू वेबसाइट के ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ। अभी यहाँ से आप चाहो तो WordPress को इंस्टॉल कर सकते हो, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा यहाँ पे WordPress को इंस्टॉल ना करें। यहाँ पे आप skip I will start from scratch option को सिलेक्ट करें, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल बेसिक से सब कुछ सिखाऊंगा। अगर आप आज यहाँ पे WordPress को इंस्टॉल कर लेते हो तो जो एक्चुअल प्रोसेस है, जो ज़्यादातर hosting पे आपको देखने को मिलेगा, वो आप नहीं सीख पाओगे। अभी आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप domain बाय करना चाहते हो या फिर ऑलरेडी आपका domain है, क्योंकि ऑलरेडी आपने domain GoDaddy से बाय कर लिया है और आप अपने GoDaddy के domain को अपने Hostinger अकाउंट में कनेक्ट करना चाहते हो तो आप सिलेक्ट करोगे यूज एन एग्जिस्टिंग domain वाला ऑप्शन। अभी आपको अपना domain नेम यहाँ पे टाइप करना है, जैसे कि मेरा domain नेम है राजदीप मिश्रा डॉट कॉम। यहाँ पे आप डब्ल्यू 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 या फिर एच टी टी पी एस ये सब इंक्लूड ना करें। अभी कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते ही यहाँ शो करेगा कहाँ से आपने domain बाय किया है, अभी आपका domain नेम सर्वर्स क्या है और आपको अपने domain को Hostinger में कनेक्ट करने के लिए कौन-कौन से नेम सर्वर्स को ऐड करना होगा। ये सब इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। अभी आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करिए। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते ही आपको तीन स्टेप्स शो होगा, जिसमें सबसे पहले तो आपको अपने domain को Hostinger के hosting के साथ कनेक्ट करना होगा। नेक्स्ट स्टेप में आप अपने वेबसाइट को चेक करोगे कि वो Hostinger के hosting के साथ कनेक्ट हुआ है या फिर नहीं, और फिर आप hosting कंट्रोल पैनल को एक्सेस करोगे।
यहाँ पे जाके आप वर्डप्रेस को इंस्टॉल करोगे। सो फर्स्ट स्टेप में godaddy domain को Hostinger hosting के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे दो नेम सर्वर्स दिए गए हैं, इन दोनों नेम सर्वर्स को आपको एक एक करके कॉपी करना है और अपने domain नेम सर्वर्स में जाके ऐड करना है। देखिए मैं कैसे करता हूँ। गोडैडी में मैंने ऑलरेडी लॉगिन किया था और गोडैडी का न्यू डैशबोर्ड दिखने में कुछ इस टाइप का है। आपको यहाँ पे गो टू माय प्रोडक्ट्स के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपने सभी domain शो करेगा। मेरा तो एक ही domain है। अभी जिस भी domain नेम को आपको ऐड करना है उसके साइड में डीएनएस का ऑप्शन दिखेगा आपको। आपको डीएनएस पे क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आने पे आपको नेम सर्वर्स का सेक्शन शो होगा। आपको चेंज बटन पे क्लिक करना है, फिर enter my own name servers को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मैं अपने एग्जिस्टिंग नेम सर्वर्स को हटा देता हूँ और फिर Hostinger के नेम सर्वर्स को एक एक करके कॉपी करना है आपको और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। फिर सेव बटन पे क्लिक करना है, इस बॉक्स को चेक करना है और कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते ही आपका नेम सर्वर्स अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे नेम सर्वर्स को अपडेट करने के बाद आपका domain नेम आपके hosting अकाउंट के साथ कनेक्ट होने में अप टू 48 आवर्स का टाइम लगाएगा। अभी ये जो प्रोसेस है ये कुछ लोगों का एक मिनट में भी हो जाता है, कुछ लोगों का कई घंटे लगते हैं। आपको भी चेक करना है आपका domain hosting के साथ पूरी तरीके से कनेक्ट हुआ है या फिर नहीं। और सेकंड स्टेप में आप चेक कर सकते हो मेरा वेबसाइट पूरी तरीके से कनेक्ट नहीं हुआ है, बट ये Hostinger का पेज आ गया है, यानी मेरा प्रोसेस सब कुछ सही से हुआ था और अभी मुझे बस वेट करना है। पर मैं वेट नहीं करूंगा और आपको भी वेट नहीं करना चाहिए। अभी आपको वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर लेना है ताकि जैसे ही आपका domain आपके hosting के साथ पूरी तरह कनेक्ट हो जाए तो आप अपने वेबसाइट बनाने का काम शुरू कर सको। अभी आपको थर्ड स्टेप में आना है अपने hosting के कंट्रोल पैनल में, जिसको सी पैनल भी कहा जाता है, और यहाँ पे हम वर्डप्रेस को इंस्टॉल करेंगे। सी पैनल का डैशबोर्ड दिखने में कुछ ऐसा है। वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के कई सारे प्रोसेस है। एक तो आप यहीं पे ऑटो इंस्टॉलर पर क्लिक करके वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर आप वेबसाइट सेक्शन में जाके भी वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर सकते हो। मैं वर्डप्रेस इंस्टॉल करने से पहले एक डेटाबेस क्रिएट करूंगा। आपको भी ये ज़रूर करना चाहिए। वैसे ये जो प्रोसेस है ये ऑप्शनल है। डेटाबेस क्रिएट करने के लिए आपको डेटाबेस मैनेजमेंट पे आना होगा और यहाँ पे डेटाबेस का नाम, यूज़र नेम एंड पासवर्ड देके एक डेटाबेस क्रिएट करना होगा। यहाँ पे जो भी यूज़र नेम एंड पासवर्ड आप सेट करोगे उसको आपको याद रखना है। बेस्ट होगा कहीं पे लिख के रख लीजिए, क्योंकि मैं जब आपको अलग-अलग टाइप की वेबसाइट बनाना सिखाऊंगा तो ये आगे आपका काम आएगा। अभी हम वर्डप्रेस को इंस्टॉल करेंगे। वर्डप्रेस को इंस्टॉल करने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। आपको अपने साइट का नाम देना होगा। वैसे इसको बाद में कभी भी आप चेंज कर सकते हो। Admin, email, user name and password set करना है। यहाँ पे जो भी यूजर नेम एंड पासवर्ड आप सेट करोगे वही आपका वर्डप्रेस डैशबोर्ड का यूजर नेम एंड पासवर्ड होगा और ये हर बार वर्डप्रेस डैशबोर्ड में लॉगिन करते टाइम आपके काम आएगा। फिर एडवांस में जाके आपको डेटाबेस को सिलेक्ट करना है जो आपने अभी अभी बनाया है और फिर डेटाबेस का पासवर्ड देके नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे वर्डप्रेस के वर्जन को आप चेंज कर सकते हो। अगर आपको ओल्डर वर्जन चाहिए तो सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं करूंगा और इंस्टॉल बटन पे क्लिक करूंगा। इंस्टॉल पे क्लिक करते ही कुछ ही सेकंड्स में वर्डप्रेस इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा और ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे एडिट वेबसाइट के बटन पे क्लिक करके आप डायरेक्टली वर्डप्रेस डैशबोर्ड में लॉगिन हो सकते हो। बट क्योंकि मेरा domain hosting के साथ पूरी तरीके से अभी कनेक्ट नहीं हुआ है तो यहाँ पे ये लोडिंग शो कर रहा है। जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो आप वर्डप्रेस डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाओगे।
अगर आपका domain भी hosting के साथ कनेक्ट होने में टाइम लगा रहा है तो इसमें टेंशन का कोई बात नहीं है, बस आपको वेट करना है अप टू 48 आवर्स। अब बोलता है 48 आवर्स बट उससे बहुत पहले ही हो जाता है। और फिर आप वर्डप्रेस डैशबोर्ड में लॉगिन होकर अपने वेबसाइट को अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकोगे। मैंने इस चैनल पे already different types and design के वेबसाइट एंड ब्लॉग्स कैसे बनाते हैं सिखाया है। अगर आपको सीखना है तो चैनल को ज़रूर विजिट करें। अगर आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट करें। मुझे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे आप मैसेज भी कर सकते हो। और ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए। वर्डप्रेस क्या है, क्यों ज़्यादातर ब्लॉगर वर्डप्रेस को यूज़ करते हैं जबकि ब्लॉगर जैसा फ्री प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, जानने के लिए इस वीडियो को ज़रूर देखें। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।